नमस्कार दोस्तों, आज हम इस video में बात करने वाले हैं मोबाइल की five hidden tips and tricks के बारे में, जिसमें से आप लोगों को शायद ही कोई सी भी टिप्स पता हो दोस्तों। अगर आप लोगों को पता हो तो हमें comment करके जरूर बताइएगा। और video स्टार्ट करने के पहले दोस्तों, आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सबसे पहले आप लोग हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही टेक्निकल वीडियोस हम लोग यूट्यूब पर रोज अपलोड करते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं video को बिना समय वेस्ट किए। मैं हूं Pradeep Prajapat और स्वागत है आपका अपने चैनल Multiple ideas में। दोस्तों आप लोगों को पता है कि जब आप लोग मनी ट्रांजैक्शन करते होगे या रिसीव करते हो तो आप लोगों को इंटरनेट की ज़रूरत पड़ती होगी, राइट। किसी भी यूपीआई के थ्रू या किसी भी एप्लीकेशन का आप लोग यूज़ करके मनी ट्रांजैक्शन करते हो। लेकिन कभी ऐसा हो जाए कि आप लोग कहीं ऐसी जगह पे फंस जाओ या फिर कहीं ऐसी जगह पे रहते हो जहाँ पर इंटरनेट बहुत ही कम चलता है दोस्तों या फिर नहीं चलता है, तो उस कंडीशन में आप लोगों को अगर मनी ट्रांजेक्शन करना होगी तो कैसे करोगे दोस्तों? जी हाँ दोस्तों, उस कंडीशंस में आप लोग ऑफलाइन मनी ट्रांजेक्शन कर सकते हो जिसमें आप लोगों को इंटरनेट की जरूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों। तो आइए दोस्तों हम लोग चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर, देन देखते हैं कि कैसे हमें मनी ट्रांजेक्शन ऑफलाइन करना है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि हमने अपना डेटा अभी बंद करके रख रखा, मीन्स हमने अपना डेटा ऑन नहीं किया मोबाइल का। अब बात कर लेते हैं कि आप लोग ऑफलाइन ट्रांजेक्शन कैसे करो, क्योंकि हम ऑफलाइन ही बताने वाले हैं आप लोगों को। देन यहाँ पर आपको जहाँ से आप लोग नंबर डायल करते हो वहाँ जाना है और वहाँ पर जाने के बाद स्टार डबल नाइन हैज़ आप लोगों को टाइप करना है और उस नंबर से डायल करना है जिस नंबर के थ्रू आप लोग अपने मोबाइल्स में भीम यूपीआई यूज़ करते हो या फिर यूपीआई कोड यूज़ करते हो, ज़रूर नहीं है भीम, राइट। यहाँ पे आपको उस नंबर से डायल करना है। जैसे ही आप लोग उस नंबर से डायल करोगे तो आपके सामने यहाँ से इस टाइप्स की प्रोसेस होगी और यहाँ पे कुछ लिखा हुआ आएगा, welcome to star double nine hash please wait. Okay करना है आपको। उसके बाद लैंग्वेज सिलेक्ट करना है दोस्तों। लैंग्वेज सिलेक्ट करने के लिए हमने वन टाइप किया और सेंड कर दिया। इसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर आपको क्या लिखने को बोल रहा है, इंटर your bank's name और first four letter of your bank I F S C. Means अब आप लोगों को आपकी सारी डिटेल यहाँ पर डालना होगी। जो भी दोस्तों वो पूछते जा रहा है वो आप लोग डालते जाइएगा, जिसके थ्रू आप लोग मनी ट्रांजेक्शन कर पाओगे इजीली। और आपको कोई प्रॉब्लम आए तो आप हमसे comment करके इजीली पूछ लीजिएगा दोस्तों। इसके आगे की प्रोसेस हम नहीं बता पाएंगे क्योंकि हमारा पर्सनल डेटा आपके साथ शेयर हो जाएगा, राइट। तो यहाँ से आप लोग ऑफलाइन मनी ट्रांजेक्शन कर सकते हो। दोस्तों आप लोग किसी भी नंबर को आइडेंटिफाई करने के लिए Truecaller अपने मोबाइल में ज़रूर यूज़ करते होगे, राइट। लेकिन आप लोगों को ये भी इन्फॉर्मेशन पता होगा कि Truecaller आपके मोबाइल का सारा डेटा हैक करके अपने सर्वर पर स्टोर कर लेता है। दोस्तों आपको हैकिंग से बचने के लिए आपके मोबाइल में गूगल फ़ोन एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना है, जो सेम एज वर्क करेगा Truecaller की तरह ही दोस्तों, आपको कुछ घबराने की ज़रूरत नहीं है। बस इस एप्लीकेशन को आप लोग बाय डिफ़ॉल्ट सेट कर दीजिए डायलर एप्लीकेशंस के, जैसे कि आप डायल जहाँ से भी करते हो इसको आप लोग बाय डिफ़ॉल्ट सेट कर दीजिए। साथ ही आप लोग इसे डाउनलोड भी कर सकते हो दोस्तों, आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप लोग वहाँ से जाकर इजीली डाउनलोड कर पाओगे। लेकिन दोस्तों अब कई लोगों का ये डाउट्स आएगा कि हमारे मोबाइल में सपोर्ट नहीं कर रहा है। तो जी हाँ दोस्तों, जिन भी मोबाइल के वर्जन 10.0 या इससे ज़्यादा होंगे वही मोबाइल्स इसे सपोर्ट कर रहे हैं। और इसमें एक प्रॉब्लम ये है कि कई मोबाइल्स के हार्डवेयर भी नहीं सपोर्ट कर पा रहे हैं दोस्तों। तो आप लोग घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग जब दूसरा मोबाइल परचेस करोगे आपको जब ज़रूरत रहेगी तो उन मोबाइल में सपोर्ट कर लेगा, क्योंकि लेटेस्ट मोबाइल वाले सारे सपोर्ट कर रहे हैं, राइट। अब आप लोगों को इसे इंस्टॉल कैसे करना है, क्योंकि इंस्टॉल करने में भी काफ़ी प्रॉब्लम्स आ रही है, तो इसके लिए हम लोग चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर। जब आप लोग अपने मोबाइल्स में इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने की कोशिश करोगे दोस्तों, तो आपके सामने कुछ इस टाइप से प्रोसेस आएगी। तो आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पर नीचे से जाना है और यहाँ पर ज्वाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और ज्वाइन कर लेना है, राइट। और थोड़ी देर वेट करना है और बैक आके वापस इसी पे आना है दोस्तों। उसके बाद आपको यहाँ पर इंस्टॉल करने का ऑप्शन से मिल जाएगा। हमारा मोबाइल में नहीं मिलेगा दोस्तों, क्योंकि हमारा मोबाइल कंफर्टेबल नहीं है इस एप्लीकेशन को सपोर्ट करने में, इसलिए हम आपको 100% लाइव प्रूफ यहाँ पर नहीं बता पाएंगे, राइट। दोस्तों आप लोगों को गूगल फ़ोन एप्लीकेशन से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप हमसे comment करके इजीली पूछ सकते हो। आपके मोबाइल्स में जब आप लोग earphone कनेक्ट करते हो तो एक ईयरफोन्स में ज़्यादा आवाज़ आती होगी और एक ईयरफोन्स में कम आती होगी, राइट। या फिर एक में म्यूजिक बैकग्राउंड ज़्यादा आता होगा दोस्तों और एक में आवाज़ ज़्यादा आती है, इसी टाइप से होता है। लेकिन आप उसे सही कर सकते हो दोस्तों अपने मोबाइल के सॉफ्टवेयर की मदद से कि दोनों में एक बराबर आवाज़ आए, आप लोगों को कोई डिफरेंस देखने को ना मिले। तो इसके लिए आप लोगों को चलना होगा मोबाइल स्क्रीन पर, जहां से हम आप लोगों को लाइव प्रूफ बताएंगे दोस्तों। तो earphone की सेटिंग्स के लिए दोस्तों आप लोगों को सेटिंग्स में जाना होगा और अगर आप लोगों को नहीं पता है मोनो ऑप्शंस कहाँ मिलेगा तो आप डायरेक्टली यहाँ पे सर्च बार में सर्च भी कर सकते हो मोनो। जैसे आप लोग सर्च करोगे दोस्तों तो आप लोगों के सामने यहाँ पर एक पेज ओपन हो जाएगा, यहाँ पर देख सकते हो जिसमें लिखा हुआ है मोनो ऑडियो, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करोगे तो स्लाइड अप कीजिएगा दोस्तों और यहाँ पर आप लोगों को मोनो ऑडियो लिखा हुआ दिख जाएगा। तो यहाँ पर हमने इसे ऑलरेडी टर्न ऑन कर रखा है दोस्तों, आप भी इसे टर्न ऑन कर दीजिएगा, जिससे कि आपके ईयरफोन्स की दोनों स्पीकर्स में बराबर आवाज़ आएगी और सेम म्यूजिक सेम वॉल्यूम और सेम आवाज़ के साथ ही आप लोगों को सुनने को मिल जाएगा। आप खुद लाइव प्रूफ देख सकते हो दोस्तों। तो इस टिप्स की मदद से दोस्तों आप लोग अपने earphone की आवाज़ को सही कर पाओगे। साथ ही अगर आप लोगों को एक earphone में दूसरा सॉन्ग सुनना है और दूसरे earphone में एक अलग सॉन्ग सुनना है, मतलब आप दो फ्रेंड हो और आपके पास एक ही earphone है, दोनों को अलग अलग सॉन्ग सुनना है तो कैसे सुनोगे? इसके लिए हमने ऑलरेडी video बनाया हुआ है जो आप लोगों को video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोस्तों, आप लोग जाकर उसे देख लीजिए, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे।
दोस्तों, आप लोगों को पता होगा कि मोबाइल्स को एयरप्लेन मोड पे डालने पर आपका मोबाइल की बैटरी जल्दी चार्ज होती है, राइट। तो दोस्तों, कई लोगों का ये डाउट्स निकल कर आएंगे कि जब हमने एयरप्लेन मोड पर डाल रखा है तो हमारे कॉल नहीं आते हैं या फिर हम लोग इंटरनेट नहीं चला पाते हैं। तो दोस्तों, आप लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब आप लोग एयरप्लेन मोड पर अगर अपने मोबाइल को रख के रखे हो तो आपके पास कॉल भी आएंगे और इंटरनेट भी आप लोग चला पाएंगे। इसके लिए हम लोग चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर, जहां से हम आप लोगों को ये ट्रिक अप्लाई करके बताएंगे। सबसे पहले आपको अपना मोबाइल एयरप्लेन मोड पर डाल देना है। हम भी डाल देते हैं दोस्तों, ताकि आपको लाइव प्रूफ बता पाए। देखिए, डाल दिया हमने। अब एयरप्लेन मोड पर डालने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से एक नंबर टाइप करना होगा, ध्यान से देखिएगा। और अगर ज़रूर नहीं है ये नंबर वाली प्रोसेस आपको उसमें नहीं हो तो दोस्तों आप लोग उस सेटिंग्स को अपने मोबाइल की सेटिंग से भी इजीली अप्लाई कर सकते हो। Then यहाँ पे हम टाइप करेंगे star hash star hash four six three six hash star hash star. जैसे आप लोग ये टाइप करोगे तो आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शंस आ जाएंगे। अब आप एयरप्लेन मोड होने पर भी आपके मोबाइल्स में किस सिम के नंबर्स को एक्टिवेट रखना चाहते हो आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है दोस्तों। तो हम सब जैसे कि हम अपने मोबाइल्स की फर्स्ट सिम को अभी एक्टिव रखना चाहते हैं कि जिस पे हमारे मोबाइल्स में कॉल भी आए और इंटरनेट भी चले। तो सबसे पहले फर्स्ट वाली सिम पे जो कि इन्फॉर्मेशन फर्स्ट लिखा हुआ था उस पर क्लिक कर दीजिए। Then उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे मोबाइल रेडियो पावर एक्टिवेट कर दीजिए। इसे एक्टिवेट करने के बाद आपके मोबाइल पर कॉल आना चालू हो जाएंगे दोस्तों, लेकिन इंटरनेट नहीं चलेगा। अगर आपको इंटरनेट चलाना है तो यहाँ पर आप लोगों को ये जो ऑप्शन दिख रहा है मोर का, इस पर क्लिक करना है, इनेबल डेटा कनेक्शंस पर क्लिक कर देना है। बस इतना सा करना है। अब आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि हमारे मोबाइल्स में डेटा चल रहा है, राइट। तो इस ट्रिक की मदद से आप लोग अपने मोबाइल्स को एयरप्लेन मोड पर भी आसानी से चला पाओगे दोस्तों, और आप लोगों को घबराने की भी ज़रूरत नहीं है और आपके मोबाइल की बैटरी भी जल्दी चार्ज हो जाएगी। दोस्तों, कई लोगों के ये डाउट्स निकल कर आए हैं कि हमें गूगल पर बैकअप लेने में प्रॉब्लम होती है अपने मोबाइल्स का। हम लोग अपने कॉन्टैक्ट नंबर्स या फिर मोबाइल्स के डेटा को गूगल पर बैकअप प्रॉपर तरीके से नहीं ले पाते हैं। तो उसके लिए हम बता देते हैं, जिसके लिए हमें चलना होगा मोबाइल्स की स्क्रीन पर। अपने मोबाइल्स के डेटा को बैकअप करने के लिए गूगल पे आपको सेटिंग्स में जाना होगा। Then settings में जाने के बाद आपको गूगल की सेटिंग्स में जाना होगा दोस्तों, लेकिन ये वाली गूगल की सेटिंग्स में नहीं, आपको उस गूगल की सेटिंग में जाना होगा जहाँ पे बैकअप का ऑप्शन आता है। तो आपको इसके लिए सबसे पहले बैकअप एंड रेस्टोर वाले ऑप्शंस में जाना है। तो हम एडिशनल सेटिंग पे क्लिक कर रहे हैं। Then उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर टच करना है। उसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि आपको बैकअप्स का ऑप्शन मिल जाएंगे। अब आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आप लोगों को गूगल बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन दिख गया है, तो इसे सबसे पहले आपको टर्न ऑन कर देना है, राइट। टर्न ऑन करने के बाद बैकअप अकाउंट पे क्लिक करके आप अपनी एक ईमेल आईडी सिलेक्ट कर लीजिए। अगर सिलेक्ट नहीं कर पा रहे हैं दोस्तों तो comment में हमसे क्लियर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर हमने एक नहीं कई ईमेल आईडी कनेक्ट कर रखी है और जो कि हम आपसे शेयर नहीं कर सकते दोस्तों, क्योंकि हमारी सारी ईमेल आईडी आपके पास चली आएगी। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को ऑटोमेटिक रजिस्टर का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक कर दीजिए, जिससे कि क्या होगा कि आपके मोबाइल का डेटा ऑटोमेटिकली गूगल पर रजिस्टर हो जाएगा, आपको बार बार करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, राइट। तो इसके लिए आप लोगों को सिंपल सा यही सेटिंग्स करना होगी और आपके मोबाइल का सारा डेटा गूगल पर सेव हो जाएगा। दोस्तों इस ट्रिक्स की मदद से आप लोग अपने मोबाइल के डेटा को गूगल पर आसानी से बैकअप कर पाओगे। साथ ही आप लोगों को किसी भी ट्रिक्स से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप हमसे comment करके इजीली पूछ लीजिएगा दोस्तों, हम आपके डाउट्स जरूर क्लियर करेंगे। और अगर आपको कोई सी भी ट्रिक्स पहले से पता हो दोस्तों तो हमें comment करके जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं दोस्तों किसी और नई ट्रिक्स के साथ किसी और नए video में, हम आपके सामने फिर से अवेलेबल होंगे। जब तक के लिए जय हिंद, thank you for watching.